भारत के अंदर जम्मू कस्मीर के अंदर रहने वाले ही कुछ पार्टीज कहें या फिर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो की भारत विरोधी काम यदि कुछ होता है तो उसमें होते हैं खुस खुस होने वाले लोगों में सब से ऊपर आती है हुरियत कॉन्फरेंस नाम की एक पार्टी थोड़ा जान लेते हैं कि इनकी खुसी का कारण क्या रहता है और ये क्या है? किस परकार से? ये इसका निर्माण जो है वो हुआ है? क्या है हुरियत कॉन्फरेंस? क्योंकि लगाता जो है अपना काफी जुकाव रखती है ये हुर्यत कॉन्फरेंस क्या है इसका मकसद क्या है और इसकी शुरुवात कब होई थी ये एक ऐसा संगटन है जो कि जम्मू कस्मीर में अलगावबाद की विचारधारा को प्रोथसाहित करती है अलगावबाद यानि की भारत से अलग कॉन्फरेंस और एक नेशनल कॉन्फरेंस नाम की पार्टी थी और कॉन्ग्रेस ने गठवंदन करने के बाद चुनाव लड़ने का एलान किया था जम्मू कस्मीर के अंदर कहाटी में इनके खिलाफ बहुत विरोध भी हुआ था इस चुनाव में भारी बहुमत से जीत कर फारुक अबदुल्ला ने राज में अपनी सरकार बनाई थी इनके विरोध में खड़ी हुई विरोधी पार्टियों की मुसलिम युनाइटेड फरंट को केबल चार सीट मिली थी जबकि जम्मू कस्मीर और नेशनल कांफरेंस को 40 और कॉंग्रेस को 26 सीटें मिली थी इसके ही विरोध में घाटी में 13 जुलाई 1993 को औल पार्टीज हुर्रियत कॉंफरेंस की नीव रखी गई इसका काम पूरी घाटी में अलगावादी आंदोलन को गती परदान करना था यह एक तरह से घाटी में नेशनल कॉंफरेंस और कॉंग्रेस के विरोध स्वरूप एकत्रित हुई छोटी पार्टियों का महागटबंदन है मकसद क्या है इस महागटबंदन का तो इस महागटबंदन में केवल वही पार्टियां सरीक हुई जो जम्मू कस्मीर को वहां के लोगों के अनुसार जनमत संग्रह करा कर एक अलग पहचान दिलाना चाहते थे यह चाहते थे कि एक जन्मत संग्रेक कराया जाए और जम्मू कस्मीर को एक अलग पहचान दिला दी जाए सारी पालटिया मिलकर एक महागटवंदन बना लेती है हाला कि इनके मनसूबे पाक को लेकर काफी नरम थे पाकिस्तान के एक सपोर्टर थे ये सभी मौकों पर भारत की अपेक्षा पाक से अपनी नजदीकिया दिखाते रहे हैं नब्य के दसक में जब घाटी में आतंकवाद चरम पर था तब इन्होंने खुद को वहाँ एक राजनेतिक चहरा बनाने की कोसिस की लेकिन लोगों ने इसे नकार दिया इनका कहना था ये इस्थानिय लोगों के मन की बात को सामने लाने का काम कर रहे हैं लेकिन इनके पाक अधिक्रत कस्वीर पीयों के जो है उस पर कोई राय नहीं है इनके उपर आरोफ है कि ये विदेशों से धन लेकर घाटी में अलगावबादी विचारधरा को बढ़ाते हैं इनके कई नेताओं पर देश विरोधी कार्यों में सामिल होने के आरोफ है हाला कि ये सारी की सारी बातें जो है होती है लेकिन थोड़ी सी बात और हो जाए क्या है हुर्यत आप पूरी तरह से समझ चुके होंगे अब थोड़ी सी चर्चा करते हैं कि United Kingdom जो है UK उसने कंफर्म कर दिया है कि G20 की मीटिंग जो होने वाली है कस्मीर में उसके अंदर British High Commission ने कंफर्म किया है कि UK जो है वो अटेंड करेगा जब UK अटेंड करेगा तो ये हुरियत टाइप की जो लोग है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए मिलेंगे अगले सेशन में तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत भन्नेवाद जैहिंद